Hello students, today we will learn the Gujarati subject. In last lecture, we learned the poem नाग कानवगर गाँ and discussed. Now, I will tell you a story, page number 2 in your Gujarati text book. एक जोकर जुम्रु एनु नाम, तो एक जोकर था उसका नेम क्या था? जुम्रु एक दिवस जुम्रु साडामा गयो, तो एक दिन वो कहाँ पे गया तो स्कूल में गया, बधा पोत-पोता ने जग्याए गोठवाता हाता, तो सब अपने अपने जगापर बैट रहे थे, बधा ने नजर सामे जाते तो सबकी नजर कहाँ पे थी तो सामने थी, त् अमन चमन गुड़के लड़ू, लड़ू में से गी निकालो, तो वो ऐसे गुमते गुमते आ रहा था, तो वो गाना गा रहा था, कि अमन चमन गुड़के लड़ू, लड़ू में से गी निकालो, आवो घाता घाता जुम्रु ने आखो मोटी करी सवनी सामे जोईने अटक तो ऐसे घाते घाते वह जुम्रु क्या की थी वह क्या हो गए थी बड़ी-बड़ी करके सब को देख रहा था बद्धा ने नवाई लागी कि जुम्रु घातों के इम ना थी तो जुम्रु फरीग आयो अमन चम्मन गुड के लड़ू-लड़ू में से गी निकालों तो सब को जुम्रु घाना क्यों नहीं गारा आये तो वहीं से जुम्रु अपना घाना फिर से स्टार्ट करता है कि अमन चम्मन गुड के लड़ू-लड़ू में से गी निकालों एने जोनारा सभू घावा लागया इशारों करयों तो वहां पे सब लोग घाने लगे उसका इशारा कि सवे एक वकत गायों तो सबने भी उसके साथ एक बार गाया पच्छी जुम्रु आसपास जोवा लागयों ने ठुमका मारी ने एक चोकरा पासे जहीने उबर आयो त्या उबर आहीने यहने गीत गायो तो फिर जुम्रु ने क्या किया वहां सब के पास आसपास देखने वह एक लड़के के पास जाके खड़ा रहा और वहां खड़े रहे के वह कौन सा गाना गाता है तो वापिस वह गाता है कि अम्मन चम्मन गुड के लड़ू लड़ू में से घी निकालूं पीपल पर है एक ही पान फट से पकड़ो मेरे कान इटलू घाईने जुम्रु ए छ तो छग्रो नेट छोक्रा है कान पकड़ी ने खेच जो के तरह तो जुम्रु ने तूं म्मोटँ कान छोक्रा ना हाथ estavam hours झांबरू ने उस बच्चे को अपना कान पकड़ने का इसा रखीया तो उसबच्चे के हाथ में उसका कान आ गया जुम्रु मोटे थी हस्वा लागे क्या करना था फिर वो जोर्जोर से हसने लगा आज suffiast जोई सामे बेठेला सो हसी पढ़ा तो उसको देखकर जो लोग सामने बेठे था वो भी रहा सपड़ कुने फरेथ newly चालतो चालतो आगड गए तो फिर से जुमरु चलते चलते आगे बढ़ा एक नानिग छोकरी उभी तो वहाँ पे एक छोटी सी लड़की खड़ी थी जुम्रू एनी पासे जैने बेशी गए उने गीत गायो तो जुम्रू उसके पास गया और उसके पास में बैठ गया और वहाँ पे जाके फिर से वो गाना गाता है अम्मन चम्मन घुड के लड़ू में से घी निकालो तुम तो लगती हो चालाख जट से पकड़ो मेरे नाग घीत पूरू थायो के तरदज ए छोकरिये नाग पकड़ी ने खेची लिदू जैसे घानाग खतम हुआ तो लड़की ने क्या कि उसका नाग पकड़की खीच लिया जे वो नाग खेचायो तो जैसे इनाग उसका खीचा त जुम्रू जो करे ओई बाप्रे एवी राड पाड़े तो जैसे उसका नाग खीचा तो जुम्रू जोर से चिल्ला आया कि ओ बाप्रे जुम्रू उन्हों नाग निकड़ी गयो तो जुम्रू का जो नाग था वो निकल गया ते राड पाड़तो हतो तो तो वो चिल्ला रहा जो नार सव हसता हाता तो जो लोग देख रहे थे वो सब हस रहे थे जुम्रु पोता ने हथेली नाक उपर राखी आखा मेदान मा फर्वा लागयो तो जुम्रु अपने हथेली पे नाक रखकर पूरे मेदान में घूमने लगा साथे साथे एक घीत घातो हतो तो साथ साथ में वो गाना भी घा रहा था सवने एक साथे घावा माटे इशारा पन करतो हतो तो सबको वो इशारा भी कर रहा था उसके साथ घाने के लिए एक जगे अटकी तेड़े गायों तो एक जगा वो खड़ा रहकर फिर से उसने गाया अमन चम्मन घुड के लड़ू में से गी निकालूं आगे पीछे कुछ मत पूच बस पकड़ ले मेरी मूच एक नाने छोकरी डरता डरता मूचो पकड़ी तो एक लड़की डरते डरते उसने उसकी मूचे पकड़ी थोड़ी खेची ने मूचो तो एना हाथ मा जावी गई तो जैसे उसने थोड़ा जोर से उस मूच को खीचा तो वो उसके हाथ में आ गई ए ए मूचो गई बूमो पाड़ी बद्वा हस्वा लागया तो ए मूच गई ऐसे करके सब लोग चिल्ला कर हसने लगे जुम्रू आगड गए तो जुम्रू और आगे बढ़ा अहीं एक टीचर बैठा हता तो वहां पे एक टीचर बैठे थे जुम्रू जोर थी गायू अम्मन चंबन घुड के लड़ू लड़ू मैसे घी निकालू जोकर ना माथा पर तो हवे एक के वाड नहतो तो अब तो जोकर के सर पर एक भी बाल नहीं था सवने आखेल जोवने मज़ा आवे तो सबको ये खेल देखकर बहुत मज़ा आया बधाय गायू सब फिर सास में मिलकर घाने लगे अम्मन चंबन घुड के लड़ू लड़ू में से घी निकालू नाचो जूमो घाना अगाओ टकले पे तबला बजाओ जूमरू माथा पर वाड हाथ वड़े तबला अगाड़ी नाचवा लागयो बधा पेट पकड़े खुब हसवा लागया तो फिल जूमरू है ना उसके सिर पे तो बाल नहीं थे तो वो अपने ही ह माथ से अपने खुद के माथ सर पर क्या करने लगा वो तबला बजाने लगा ये देकर सब क्या कर रहे थी अपना पेट पकड़कर हसने लगे अब हम क्या डिसकस करेंगे तो वागचित वागचित मतलब डिसकस तो फर्स्ट जूमरूनू कई गित शाओने वधारे तमने घम्यू तो आपको जूमरू का कौनसा गाना सबसे अच्छा लगा जूमरूनू नाख कोणे खेचियू तो जूमरू की नाख किसने खीची थी तो एक लड़की ने कान पच्छी जुम्रुए शू पकड़ियू, तो कान के बाद जुम्रुने क्या पकड़ने के लिए बोला तो नाक पकड़ने के लिए बोला, वाल पकड़ती वक्ते जुम्रुए शू घायू, तो जब बाल पकड़ रहता वो, तो तब जुम्रुने कौन जोकर अमन चमन गित कितली वार घायू तो जो जोकर था उसने ये वाला सौंग कितनी बार घाया आ जोकर ना बिजा नाम पाड़ो तो आप इस जोकर का दूसरा नाम भी रख सकते हैं जुम्रु ना कया अंगो नकली हाता तो जुम्रु के कौन-कौन से बोडी पार्ट से जो नकली थे तो नेक्स्टीज चालो घाये गितलू नानु एक पतंग्यू भाई वेरी गुड तो ये आपको घर पे एक बार पोयम रेसिटेशन करना है और खो उदान मुझब दरकवाके मां थी जेते मुडाक्षर ओडखी ओड़क करावी अन्य सरकल करावो तो आपको क्या क करना है तो इनु tomar करना है कि जैसे की गगा थी तो यह है और यह यह है तो आपको सेटेंस क्या है, जुम्रू नाग केव मजानेू कहां कहां आ रहा है तो उसके उपर आपको सरकल करना है फिर जहां घ आ रहा है तो आपको उसके उपर सरकल करना है फिर छ आ रहा है तो छ के उपर सरकल करना है ब है तो ब के उपर सरकल करना है द है तो जहां जहां द आ रहा है तो आपको वहां पे भी सरकल करना है फिर कौन सा मुलाक्ष तो वह तो जहां जहां सेंटेंस में वह आ रहा है तो आपको उसके उपर सरकल बनाना है फिर न तो जहां न आ रहा है वहां पर आपको सरकल बनाना है ऐसे इस पूरे में आपको जहां जहां जो मुलाकसर दिये गए हैं वह आपको सेंटेंस में से ढूंड का सरकल करना है थैंक क्वी।